हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी दोस्तों। आज हम javascript में फोकस एनिमेशन बनाएँगे। ये है फोकस एनिमेशन। ये देखो, आपने बहुत जगह ये देखी होगी। ये देखो, बिल्कुल क्लियर नजर आ रहा है इसके बीच। चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसको आप अपनी वेबसाइट पे लगा सकते हैं। यहाँ पे स्टार्ट करते हैं कोड। सारा कोड हटा देते हैं, छोटे छोटे कोड है बस। सबसे पहले हम एक सेक्शन एरिया लगा देते हैं। कोई भी यहाँ पे डिव भी ले सकते हैं। इसको एक डिव लगा दो, इसको क्लास ऐड कर दो लेयर की, और एच टू में कुछ लिख दो। अगर लिखना है तो सही है, नहीं तो इसको आप छोड़ भी सकते हैं। एक और डिव लगाओ, इसके बीच फिर से स्पेस रहने दो, दो हम स्पेस लेटर लिखने हैं। एक डिव लगाओ, इसको एक क्लास ऐड कर दो हॉवर की, तो हॉवर करने पे वो अप्लाई होगा। सीएसएस में पहले चलते हैं, कुछ कोड यहाँ पे लगाएँगे हम। बॉक्स साइजिंग भी बॉर्डर बॉक्स में कर दो, मार्जिन जीरो कर दो, पैडिंग जीरो। जो कलर रहेगा इसमें जो भी लिखेंगे वो वाइट रहेगा। सेक्शन जो हमने लगाया है डिस्प्ले कर दो फ्लैक्स में, जस्टिफाई कंटेंट सेंटर में, अलाइन आइटम सेंटर में, इसकी हाइट लिख दो हंड्रेड बी एच। अब इसको आप स्किप भी कर सकते हैं हाइट को अगर नहीं लिखनी। जो विड्थ है उसको आप हंड्रेड परसेंट कर दो, पोजीशन इसकी रख दो एब्सोल्यूट, लेफ्ट से जीरो कर दो, टॉप से जीरो कर दो। ये कुछ ज़्यादा जरूरी नहीं है। तो यहाँ पे एक इमेज लगाओ, बैकग्राउंड पे इमेज लगाएँगे हम। अकेला बैकग्राउंड ही लिख दो, बेशक इमेज लिख दो साथ में, यूआरएल ऐड करो। बैकग्राउंड में जरूरी नहीं इमेज लगानी है, आप बैकग्राउंड में कुछ भी कोई पैटर्न लगा सकते हैं, कुछ टेक्स्ट लिख सकते हैं, जो भी आपका मन करे। तो मैं यहाँ पे लगा रही हूँ image I M G dot J P G. Background size image का बैकग्राउंड साइज कवर रहेगा, नहीं तो इमेज पूरी नजर नहीं आएगी। इमेज आ गई। बैकग्राउंड पोजीशन सेंटर में कर दो, बैकग्राउंड अटैचमेंट भी लिख दो। ये सिर्फ इमेज के लिए है, अगर आपने बैकग्राउंड में इमेज लगानी हो। ये कुछ प्रॉपर्टीज होती है इमेज की। यहाँ पे सेक्शन डॉट लेयर, लेयर बनानी है इसके ऊपर एक, जिसको फोकस करने पे वो नजर आएगी। डिस्प्ले कर दो इसको फ्लेक्स में, जस्टिफाई कंटेंट सेंटर में, अलाइन आइटम सेंटर में, हाइट इसकी रहेगी हंड्रेड परसेंट, विड्थ रहेगी हंड्रेड परसेंट, पोजीशन इसकी रहेगी एब्सोल्यूट, लेफ्ट से जीरो, टॉप से जीरो कर दो। और इसमें एक अलग से बैकग्राउंड इमेज लगाओ, कोई दूसरी इमेज लगाओ, या फिर यहाँ पर पहले मैं लगा देती हूँ यूआरएल आईएमजी डॉट जेपीजी। दो इमेजेस आ गई अब मेरे पास। इसको बैकग्राउंड इसका भी पहले लिखो, बैकग्राउंड साइज इसका रहेगा कवर, बैकग्राउंड पोजीशन इसकी सेंटर, बैकग्राउंड अटैचमेंट फिक्स। अब ये आ गई मेरे पास दूसरी इमेज, ठीक है। तो अब ये आपकी मर्जी है, आपने दो इमेजेस लगानी है तो इसको फोकस करेंगे बिल्कुल क्लियर नजर आएगी। अब यहाँ पे चलो, जो हमने सेक्शन लगाया है टैग, उसमें जो लेयर है उसके बनाएंगे हम एंथ चाइल्ड। तो ये एक एनिमेशन है तो एंथ चाइल्ड हम इसके बनाएंगे। फिल्टर लगाओ, ब्लर करना है, टेन पिक्सल ब्लर कर दो, फिर कुछ भी नजर नहीं आएगा। इसको इतना करेंगे, फर्स्ट वाले को सेक्शन जो है उसमें जो लेयर की क्लास है उसका एंथ चाइल्ड बनेगा दूसरा, सेकंड वाला क्लिप पाथ के साथ। मैंने सर्कल बनाना है, सर्कल आप चाहते हैं जब सर्कल मूव करेंगे हम तो सर्कल वहां पे नजर आए, तो सर्कल बनाने के लिए ये हमारे पास कोड है एट यहाँ पे आप डायरेक्ट लिख सकते हैं, अगर आप यहाँ पे वेरिएबल मेंशन करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, नहीं तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट लिख देती हूँ। वेरिएबल, एक वेरिएबल बना लेते हैं माइनस माइनस एक्स, इसी से वो सर्कल बनेगा, वो बनाएँगे javascript में। वेरिएबल बना लिया एक एक्स का, एक वेरिएबल बना दिया मैंने माइनस माइनस वाई एक्सिस का, दोनों के बनानी है वेरिएबल, इसके साथ सर्कल बनाएँगे। सेक्शन, उसमें जो लेयर है उसमें जो एच टू में हमने टेक्स्ट लिखा है उसकी पोजीशन कर दो एब्सोल्यूट, फॉन्ट साइज उसका इंक्रीज कर दो, इतना कर दो, ट्वेंटी बी डब्ल्यू कर दो। ट्रांसफॉर्म करेंगे उसको, ट्रांसलेट भी कर दो साथ में, जीरो एक्स एक्सिस से वाई एक्सिस से, जो स्पेस लिखा हुआ है ये वाला, इतना सही लग रहा है। जब कोई बंदा इसको, हमारा जो हॉवर वाला है ना, हॉवर वाली क्लास से पहले इसको क्रिएट कर देते हैं। पोजीशन एब्सोल्यूट रहेगी, हाइट विड्थ रखो, विड्थ चाहिए मुझे 300 पिक्सल, हाइट चाहिए मुझे सेम 300 पिक्सल, बॉर्डर लगाना है जो सर्कल सा नजर आएगा, 2 pixel solid white, border radius 50%, 50% border radius रहेगा। एक बॉक्स शेडो भी लगा दो, ऐसे लगा दो 20 पिक्सल, फिर एक तरफ से R G B colour black सा थोड़ा सा लगाएँगे, 0.25 ओपेसिटी रहेगी। ट्रांसफॉर्म करेंगे इसको, कितना करना है वो हम लिखेंगे, ये हम बाद में ट्रांसफॉर्म करेंगे, पहले इसको सेव करके javascript का कोड लगा दें, हमें पता चले। ये सर्कल आ गया बीच में। javascript में चलो एक वेरिएबल बना लो, कॉन्स्ट कोई भी बना लो, ई एल ई लिख दो, element, document dot document element. तो ये एक कीवर्ड है javascript का एलिमेंट बनाने के लिए। E L E dot add event listener, कौन सा इवेंट लिसनर लगाएँगे हम, माउस मूव। जब कोई बंदा माउस मूव करेगा तब ये परफॉर्म होगा। तो यहाँ पे एक पैरामीटर पास कर दो इवेंट, एक बना दो फंक्शन, यहाँ पे इसमें हम रखेंगे E L E dot style dot set property. कौन सी प्रॉपर्टी सेट करनी है? माइनस माइनस एक्स, उधर हमने लगाया था variable, comma event dot client X मतलब एक्स एक्सिस, इतने पिक्सल, पिक्सल अपनी तरफ से ये उठा लेगा। इसको कॉपी पेस्ट करो, minus minus Y client Y, इसको कर दो रिफ्रेश, सेव करके ब्लर हो गया, लेकिन वो वाला नहीं आ रहा है, इसको हमने इधर लेके आना है, ये अकेला ही आ रहा है। ये देखो यहाँ पे चलो सीएसएस में ट्रांसफॉर्म करो, ट्रांसफॉर्म में ट्रांसलेट कर दो इसको। ट्रांसलेट करना है कितना, वो जो हमने वेरिएबल बनाया था ना, minus minus X comma variable minus minus Y, जितना वो सर्कल मूव होगा उतना ही जे वाला सर्कल मूव होता रहेगा। जितना जे ब्लर वाला मूव हो रहा है ना, फिर इतना ही जे बॉर्डर वाला मूव होगा, सेम उसी लोकेशन के साथ। अब ये किधर जा रहा है, ये तो उल्टा हो गया। माइनस माइनस एक्स ट्रांसलेट करना है, माइनस माइनस वाई, रिफ्रेश तो हो गया है ना। JavaScript में इधर हमें सीएसएस में ही इसको करना पड़ेगा सेट। इसको बस मूव कर दो। करना किसको है, जो लास्ट में हमने हॉवर वाला बनाया था, यहाँ पे कर दो। इसको मूव करना है, टॉप से मूव कर दो। माइनस में करेंगे तो ये ऊपर की तरफ चला जाएगा, fifty minus one fifty pixel. अब इसको लेफ्ट की तरफ मूव करना है, कितना करना है जी आप अपने अकॉर्डिंग देख लेना। मैं यहाँ पे इतना करके देख लेती हूँ, minus fifty, one fifty pixel. अब सही है, दोनों एक जगह पे आ गए, अब सही है। उसको मूव कर देना बस, ये बन गई एनिमेशन। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।